Hello friends, good evening and welcome to my channel. Morning में मैंने आपके लिए कुछ रेंज दिया था कि मार्केट अभी एक पॉज कैंडल लेगा या फिर ब्रेकआउट करेगा तो क्या लेवल रहेंगे, उसके ऊपर मार्केट अभी फिलहाल के लिए गया नहीं है। बहुत अच्छा प्राइस एक्शन बन रहा है, आपको बड़े मूव के लिए मार्केट रेडी है, लेकिन आपको अभी यहाँ पे मार्केट के ब्रेकआउट का वेट करना होगा। रेंज जो फॉर्मेशन कर रहा है उस रेंज में आपको वेट एंड वॉच सिचुएशन में बने रहना। जिधर आपका ब्रेकआउट होता है और कंफर्मेशन के साथ में होता है तो हम उस साइड में एंट्री कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिए। प्लेलिस्ट में आपको काफ़ी कुछ लर्निंग कंटेंट मिल जाते हैं, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप मेरे रेगुलर अपडेट के लिए जुड़ सकते हैं, जिसमें मैं हम आ गए हैं चार्ट पे। चार्ट की जो मॉर्निंग में एनालिसिस थी, अगर आपने देखा होगा तो मॉर्निंग सेंटीमेंट्स में हम इस जोन को मार्क किए थे जो 75,800 का लेवल है ये, और ऊपर का तरफ 76,000, ये 200 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट था यहाँ के लिए। और नीचे का जो 200 पॉइंट था 75,000 से लेके 75 4,800, नीचे का 200 पॉइंट। मार्केट इसी बीच में रेंज में फॉर्मेशन करने वाला था और आपको इसी रेंज में मिला भी है। मैक्सिमम जो इसका क्लोजिंग अगर आप देखते हैं तो 75,400 से लेके 75,600, 700 इसी बीच में ये ट्रेडिंग होती रही है। अब यहाँ पे क्या सेंटीमेंट बन रहे हैं, अगर इसको आपको देखना है तो हम सबसे पहले इसको थोड़ा सा और छोटा करेंगे तो वहाँ से हमें क्लियर मूव दिखाई पड़ेगा। ये देख रहे हैं रैली कंटिन्यू चल रही थी। इससे पहले जब मार्केट डाउन साइड में था तो लगातार उसके बाद में कैंडलस्टिक पैटर्न में 2-3 दिन तक ये थोड़ा सा आपको प्राइस एक्शन बनाता हुआ दिखाई पड़ा था कि मार्केट कुछ अभी यहाँ पे चेंज करने वाला है गियर। और यहाँ पे सिमिलर टाइप की कैंडल बन रही है। 76 के ऊपर अगर ये क्लोजिंग बेसिस पे नहीं आता है तब तक हम इसमें स्ट्रॉन्ग बाइंग की पोजीशन नहीं बनाएंगे। 75 के ऊपर, 76 के ऊपर जाता है तो हम इसमें थोड़ी सी बाइंग की अपॉर्चुनिटी देखने की कोशिश करेंगे। ये यहाँ पे है वीकली वीकली सेंटीमेंट जो हमने एनालिसिस किया था, साथ में अभी आवरली सेंटीमेंट्स का वीडियो है। अब चलते हैं 4 आवर में। 4 आवर के कैंडलस्टिक पैटर्न अगर आप देख रहे हैं फ्रेंड्स तो ओपनिंग होने के साथ में मार्केट ने जो रेंज बनाया है, दोनों रेंज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी इसने कल के हाई को भी क्रॉस नहीं किया है और लो के आसपास भी आके फिर उसके ऊपर क्लोजिंग किया है। तो अल्टीमेटली अगर इस जोन में आज क्लोजिंग कर देता है तो हम यहाँ पर पोजीशन नहीं बनाएंगे, लेकिन कल के लिए मूव के लिए हम थोड़ा सा रेडी रहेंगे। अगर मार्केट ब्रेकआउट करता है 75,800 900 के आसपास निकलता है, थोड़ा अगर आपको रिस्की ट्रेडर है तो यहाँ पे आप बाइंग अपॉर्चुनिटी 200-300 पॉइंट के लिए देख सकते हैं। लेकिन अगर 76 के आसपास ये 76 से लेके 75,800 200 पॉइंट के आसपास जब ट्रेड करता है, एक दो घंटे ट्रेड करता है, उसके बाद अगर ये निकलता है तो हमें रॉकेट मूव ऊपर की तरफ मिलेगा।
सेम टाइप से अगर इस 75,400 से नीचे निकलता है तो फिर ये 400 पॉइंट के लिए आपको 75 तक का नीचे भी लेवल दिखाई पड़ेगा, लेकिन उसके पास इसको ट्रेडिंग करना चाहिए, जैसा कि सेंटीमेंट्स अभी यहाँ बनते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल मार्केट है थोड़ा अप एंड डाउन करेगा। प्राइस एक्शन बेस देखते हैं तो बॉडी टू बॉडी अगर आप देखते हैं तो तीनों कैंडल थोड़ा थोड़ा ऊपर क्लोज किया है, लेकिन अभी जो करंट कैंडल चल रही है इस कैंडल ने थोड़ा सा मूव निगेटिव की तरफ किया था, फर्दर रिकवर करने की कोशिश कर रही है। अब फ्रेंड्स हम इसके बाद में डेली सेंटीमेंट में देख लेते हैं। तो डेली सेंटीमेंट्स में अगर ये कैंडल स्टिक पैटर्न अगर आप देखते हैं, ये कैंडल पैटर्न कहीं नीचे बना होता तो हम इसमें थोड़ा सा पॉजिटिव की तरफ जाते, लेकिन ये टॉप पे बना है ऐसा कैंडल स्टिक पैटर्न, तो अभी यहाँ पे है तो ये इसको मॉर्निंग स्टार टाइप का है, लेकिन ये रेजिस्टेंस के पास बना हुआ है। तो ओवरऑल अभी यहाँ पे पॉजिटिव सेंटीमेंट्स तो है, लेकिन अभी आप, आपको यहाँ थोड़ा सा वेट करके ही इन एंट्री का प्लान करना होगा। एंट्री मेरे जो एज पर माई व्यू है 76 के ऊपर अच्छी एंट्री बनती हुई दिखाई पड़ रही है। 75,800 से लेके ये जो 200 पॉइंट है यहाँ पे आपको थोड़ा स्मॉल क्वांटिटी के साथ में थोड़ा रिस्क के साथ में देख सकते हैं। यहाँ आपको लगभग अगर 800 पे एंट्री करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस 600 के आसपास होना चाहिए। अगर बहुत रिस्क लेना चाह रहे हैं तो 75,500 एटलीस्ट या फिर 400, 400 पॉइंट से ज़्यादा का स्टॉप लॉस आपको नहीं लेना है अगर ऊपर की तरफ जा रहे हैं। 76 पे भी अगर आप बाइंग कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे 600 पॉइंट का स्टॉप लॉस बनेगा। थोड़ा आप और प्रोडक्टिव है तो आपको 75,600 पे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ओवरऑल मार्केट अभी बहुत अच्छे सेंटीमेंट में है, थोड़े दिन पॉज लेने दीजिए, फिर जब इसमें ब्रेकआउट करेगा हम इसमें फिर अच्छे से ट्रेड करने का प्लान करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। ब्रेकआउट का मूव मैं आपको अपडेट जरूर दूंगा जब भी ब्रेकआउट का सेंटीमेंट बनेगा। फिलहाल के लिए आज अभी ये रेंज में क्लोज करेगा तो बहुत अच्छी क्लोजिंग होने वाली है। Thank you friends.